JAI HIND दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों ये कहानी है एक लड़की की जो कि टैक्सीडर्मी किया करती थी और उस लड़की का नाम होता है लूना। लूना ये घर में सिर्फ अकेली वही रहती थी क्योंकि उसके पिता की हाल ही में मौत हो गई थी और उसकी माँ उसको जन्म देते ही मारी गई थी। लूना एक आर्टिस्ट थी और उसे टैक्सीडर्मी का शौक था और उसके पिता ने उसे अच्छी तरह सिखा रखा था कि उसे इसमें क्या करना है। वो मरे हुए जानवरों को इकट्ठा करके उसकी टैक्सीडर्मी करती थी, जिससे उसे लगता था कि उन जानवरों को फिर से लाइफ मिल गई है। वो एक डेड बर्ड के अंदर कुछ सामान स्टफ करती है और उसके बाद उसकी फोटोज खींचती है और वो इसी काम से पैसे भी कमाया करती थी। उसे कई सारे कस्टमर्स थे जो कि उससे कई सारी डिमांड करते थे और वो उनकी हर डिमांड पूरा करके उन्हें डिलीवरी दिया करती थी। काम खत्म करने के बाद लूना अपने घर से बाहर निकलती है और अपनी गाड़ी के अंदर बैठ के वो जंगल की ओर जाती है किसी मरे हुए जानवर को ढूंढने के लिए। जब वो जंगल में पहुंचती है तो वहां पे जानवर को ढूंढने लगती है और उसी जंगल में हम एक क्रिमिनल को देखते हैं जो कि एक लड़की को बंदी बनाकर अपने साथ लाया था और उस क्रिमिनल का नाम होता है टोनी। वो उस लड़की का शोषण करता है और वो लड़की जब वहां से भागने की कोशिश करती है तो टोनी उसे पकड़ के बुरी तरह पीटने लगता है। इधर लूना को उस जंगल में मरा हुआ कबूतर मिलता है जिसे वो पन्नी में रख लेती है ताकि वो उसकी आर्ट बना सके। इधर वो बंदा उस लड़की से लड़ता है और उसका गला दबाकर उसे जान से मार डालता है। लेकिन मरने से पहले उस लड़की ने टोनी के पैर पे एक औजार से वार किया था जिससे उसकी टांग जख्मी हो गई थी और वहां से ढेर सारा खून निकलने लगा था। उसे मारने के बाद टोनी वहां से भागने की कोशिश करता है लेकिन ब्लड लॉस होने की वजह से वो ज्यादा दूर नहीं जा पाता और वहीं पे बेहोश हो जाता है। कुछ देर बाद लूना भी उस जगह पे पहुंचती है और उनको देखकर वो हैरान हो जाती है। जब वो लड़की के पास जाती है उसकी मदद करने के लिए तो उसे पता चलता है कि वो मारी गई है और उसी के पास वो टोनी को भी देखती है जिससे वो समझ जाती है कि टोनी वो क्रिमिनल है जिसने उस लड़की को जान से मार डाला है। जब वो टोनी को चेक करती है तो वो अभी जिंदा होता है, इसीलिए वो उसको उठा के अपनी गाड़ी में रख देती है। उसके बाद वो अपनी गाड़ी स्टार्ट करती है और उसे वहां से ले जाने वाली होती है, लेकिन तभी उसे याद आता है कि वो उस जगह पे अपना पर्स भूल गई है। उसके बाद जब वो वापस जाती है अपना पर्स लेने के लिए तो उस लड़की की लाश को उसे देख के लगता है कि उसे उसको ऐसे अकेला छोड़ना नहीं चाहिए। उसने अब तक कई जानवरों से आर्ट बनाए थे लेकिन अब वो किसी इंसान की बॉडी से आर्ट बनाना चाहती थी, इसीलिए वो उस लड़की की बॉडी को भी अपनी गाड़ी में रख लेती है और उन दोनों को अपने घर ले आती है। उसके बाद हमें एक बंदा दिखाया जाता है जो कि एक डिलीवरी मैन था और वो लूना के घर जाता है उसका सामान पिकअप करने के लिए ताकि वो उसके कस्टमर्स तक वो सामान को पहुंचा सके। लूना उस लड़की को निवस्त्र करके अपनी टेबल पे लेटा देती है और टोनी को वो चेयर से बांध देती है ताकि जब उसे होश आए तो वो वहां से भागने की कोशिश ना कर पाए। वो टोनी के पैर पे घाव देखती है तो वो उसे स्टिचेस लगाती है जिससे टोनी को बहुत दर्द होता है और उसकी आंखें खुल जाती हैं। तभी वहां पे वो डिलीवरी पर्सन आता है जो कि वो ऑर्डर पिकअप करने आया था। तो लूना उसके लिए दरवाज़ा खोलती है और उसे दो पैकेजेस देती है और वो बंदा उससे कहता है कि वो सही सलामत इन पैकेजेस को पहुंचा देगा। उसके बाद लूना वापस आती है और उस लड़की की डेड बॉडी की फोटोज लेने लगती है। टोनी उससे पूछता है कि आखिर वो कौन है और उसने उसे ऐसे बांध क्यों रखा है और वो उसे यहाँ पर लाई है उसकी हेल्प करने के लिए। टोनी उस पर यकीन नहीं करता और उससे कहता है कि वो उसे यहाँ से जाने दे, लेकिन लूना उसका सर पकड़ के उससे कहती है कि उसे बहुत तेज बुखार हो रखा है जिससे उसकी टांग में इन्फेक्शन फैल सकता है तो वो अभी यहाँ से बिल्कुल नहीं जा सकता। ये कह के वो वहाँ से चली जाती है और टोनी उसके ऊपर बहुत चिल्लाता है। टोनी को नींद आती है तो वो सो जाता है और तभी उसे सपना आता है कि वो उस लड़की को मार रहा है।
इससे उसकी नींद खुल जाती है और उसे बहुत ज़्यादा डर लगने लगता है। इधर लूना उसके लिए एग्स बनाती है और उसे सर्व करने आती है। टोनी उसे खाना नहीं चाहता क्योंकि उसे उस पर यकीन नहीं था, लेकिन लूना उससे कहती है कि अगर वो खाना नहीं खाएगा तो उसे प्रोटीन नहीं मिल पाएगा, जिससे उसका घाव रिकवर नहीं हो पाएगा। सुन के वो खाना खाने लगता है और उसे गाली भी देता है, जिससे लूना को गुस्सा आता है तो वो उसके पैर में फोक मार देती है और उसे कहती है कि अगर वो बिहेव नहीं करेगा तो वो उसे टॉर्चर करेगी। टोनी को इससे बहुत दर्द होता है और वो उससे माफी मांगता है ऐसा बर्ताव करने के लिए। उसके बाद लूना ऊपर जाती है और उस लड़की की खींची हुई फोटोज को देखने लगती है और तभी अचानक उसका मन करता है खुद को प्लेजर देने का। दोस्तों ये देखकर हम जान पाते हैं कि वो कितनी बड़ी साइको है, जो कि डेड बॉडीज को काफी ज्यादा प्लेजरेबल मानती थी। जब वापस नीचे जाती है तो वो टोनी से पूछती है कि क्या उसने इस लड़की के साथ शोषण किया था, तो टोनी उससे कहता है कि वो इस बात का जवाब उसे नहीं देने वाला। उसके बाद वो एक आरी उठाती है और टोनी से कहती है कि उन्हें इस लड़की का शरीर काटना होगा क्योंकि इसकी बॉडी सड़ रही है और यहाँ पे इसे रखना ठीक नहीं है। वो आरी देख के टोनी उससे कहता है कि इससे बॉडी नहीं कट सकती, उसे कोई क्लीवर लेना होगा इस बॉडी को काटने के लिए। ये सुन के लूना उससे कहती है कि वो तो कोई एक्सपर्ट लग रहा है क्योंकि शायद उसने पहले कई सारी बॉडीज काटी होंगी। वो उससे पूछती है कि आखिर उसने कितने लोगों को जान से मारा है, तो टोनी उससे कहता है कि उसने कभी काउंट नहीं किया। तभी टोनी अपने हाथ छुड़ा लेता है, लेकिन वो लूना पे अभी अटैक नहीं करता। वो जानबूझ के चेयर से नीचे गिर जाता है और वहीं पे लेट जाता है और लूना से कहता है कि वो जल्दी से उसकी मदद करे उसे उठाने में। लूना उस लड़की के लाश के अंदर देखती है कि उसमें कीड़े लग चुके हैं और ये देखकर वो उसकी फोटोज लेना शुरू कर देती है। वो टोनी से कहती है कि इस दुनिया में कुछ भी वेस्ट नहीं जाता। उसके बाद वो टोनी के पास जाती है उसकी मदद करने के लिए, लेकिन टोनी तभी उठता है और उस पर अटैक कर देता है। ये देखकर लूना अपने आप को बचाती है और टोनी टेबल के सहारे उठ के उस लाश के पास पहुंचता है, लेकिन उसके पाँव में बहुत ज्यादा घाव होता है, इसीलिए वो चल नहीं पाता। तभी लूना एक जंजीर लाती है और उसे उस लाश के साथ ही बांध देती है और उसे कहती है कि उस पर अटैक करने के जुर्म में अब वो उसे सजा देने वाली है। उसे उस लाश की बदबू अब सूंघनी होगी और वो यहीं पे स्टक रहेगा। टोनी उससे कहता है कि वो यहाँ से ना जाए। टोनी उससे मदद मांगता है, लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती और वहां से चली जाती है। ऊपर जाके वो अपने पिता की तस्वीर देखने लगती है जिन्होंने उसे टैक्सीडर्मी सिखा रखी थी। वो अपने पिता को याद करती है कि कैसे वो दोनों एक साथ रहा करते थे। उसके बाद जब वो नीचे जाती है तो देखती है कि टोनी को उसका असर हो रहा है। उस लाश की बदबू की वजह से उसका दिमाग काम करना बंद कर दिया है। कुछ देर बाद उसके घर के बाहर दोबारा से वो डिलीवरी मैन आता है जो कि उसके बाकी पैकेजेस को पिकअप करने आया था, लेकिन जब वो दरवाजे पे दस्तक देता है तो कोई भी दरवाजा नहीं खोलता। लूना अंदर से देखती है कि वो आदमी दरवाजे पे खड़ा है, लेकिन फिर भी वो उसके लिए दरवाजा नहीं खोलती क्योंकि उसके घर में बहुत ज्यादा बदबू आ रही थी और उससे उसे पता लग सकता था कि वहां जरूर कोई गड़बड़ है। वो लूना के लिए एक नोटिस छोड़ देता है कि वो उसे कॉल करे और उसके बाद वो वहां से चला जाता है। उसके बाद लूना वापस से टोनी के पास जाती है, जहां वो देखती है कि टोनी अब बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका है। टोनी उससे कहता है कि उसकी टांग बहुत ज्यादा दर्द हो रही है और वो अब बिहेव करने के लिए तैयार है तो वो उसे यहाँ से ले चले। ये देख के लूना उसका सर पकड़ती है और उससे कहती है कि उसे अब भी फीवर है और अगर वो बिहेव नहीं करेगा तो वो मारा जा सकता है, इसीलिए भला इसी में है कि वो उसकी बात माने और उसका साथ दे। उसके बाद वो अपना कैमरा वहां पर लेकर आती है और टोनी की तस्वीरें खींचने लगती है और कुछ देर बाद टोनी को विजन्स आते हैं उस लड़की के जो खून से लथपथ होती है और वो उसे डरा रही होती है।
टोनी देखता है कि वो लड़की ने अपना पेट फाड़ के अपनी अतड़ियां बाहर निकाल ली हैं और ये विजन देखकर उसका दिमाग बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। वो अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पाता और वो उस लड़की का मांस खाने लगता है, जिससे उसे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और उसके बाद वो नीचे गिर जाता है। इधर लूना उसके लिए मीट तैयार कर रही होती है ताकि उसे अच्छा न्यूट्रिशन मिल सके। और कुछ देर बाद जब टोनी को होश आता है तो वो सोचता है कि आखिर उसने ये क्या कर दिया। वो अपने आप को जब आज़ाद पाता है तो वहाँ से एक औजार ले लेता है और उसके बाद ऊपर जाता है ताकि वो लूना को जान से मार सके। जब वहाँ पे पहुँचता है तो लूना उससे कहती है कि वो उसका ही इंतजार कर रही थी और टोनी उसको औजार दिखा के कहता है कि वो उसे जान से मार डालेगा। लूना उससे कहती है कि वो पागलों की तरह बर्ताव ना करे, वो यहाँ पे उसकी जान बचा रही है और वो उल्टा उसे ही मारने की बात कर रहा है। टोनी उससे पूछता है कि आखिर वो उसकी मदद क्यों कर रही है, तो वो उसे बताती है कि उसके पिता ने उसे सिखाया है दूसरों की मदद करने के लिए। उसके बाद वो उसे मीट सर्व करती है और टोनी उससे कहता है कि क्या पता उसने इसमें कुछ मिला रखा होगा। ये सुन के वो उसके सामने उसका मीट खाती है और उससे कहती है कि इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो टोनी उस पर यकीन कर लेता है और वो उसके साथ बैठ के खाना खाता है। वो टोनी से कहती है कि वो उसकी साइड है, तो टोनी उससे कहता है कि उसे अब भी उस पर विश्वास नहीं हो रहा है। वो उसे बताती है कि उसके पास एक ऑप्शन था कि वो उसे हॉस्पिटल में जाके छोड़ दे, लेकिन वहां पे उससे पूछताछ होती और वो पकड़ा जाता, इसीलिए वो उसे अपने घर में ले आई और यहाँ पे वो उसका ट्रीटमेंट कर रही है। वो उसे ये भी बताती है कि वो उसके हाथों से मरना पसंद करेगी क्योंकि वो भी एक सीरियल किलर है जो कि अपने आप में एक आर्टिस्ट है। उसके बाद हमें लूना की सौतेली माँ क्लिजिया दिखाई जाती है, जो कि उसके पिता के मरने के बाद उसकी प्रॉपर्टी को हथियाना चाहती थी। लूना उस घर में रह रही थी, लेकिन उसे उसके साइन चाहिए थे ताकि उसे आधी प्रॉपर्टी मिल सके और इसीलिए वो और उसका न्यू हस्बैंड उसे कॉल कर रहे थे, लेकिन लूना ने अपना फोन स्विच ऑफ कर रखा था, जिसकी वजह से ये दोनों उससे कांटेक्ट नहीं कर पा रहे थे। क्लिजिया अपने पति से कहती है कि उन्हें लूना के घर जाना चाहिए उससे मिलने के लिए और वो दोनों वहां पे तुरंत जाने के लिए निकल जाते हैं। इधर लूना टोनी के टांग के घाव की ड्रेसिंग करती है और उससे कहती है कि उसके पिता ने उसे बहुत सारी चीजें सिखा रखी हैं। उसके पिता एक डॉक्टर थे और उन्हें टैक्सीडर्मी का शौक था और वो भी पेशे से एक डॉक्टर ही है। टोनी ये सुन के उस पर विश्वास कर लेता है और उससे कहता है कि उनके पास एक बॉडी पड़ी हुई है जिसे उसे ठिकाने लगाना है, तो पहले वो उस काम को निपटाएंगे। उसके बाद वो वापस नीचे जाते हैं और पूरे कमरे में पन्नी बिछा देते हैं ताकि वो उस लाश को आराम से काट सके। फिर टोनी ऊपर से क्लीवर लाता है और उससे उस लड़की की लाश को काटने लगता है। वो पहले उसकी टांग पे वार करता है जिससे उसकी टांग कट जाती है और उसके बाद वो उसका पेट फाड़ के उसकी अतड़ियां बाहर निकाल देता है। लूना अपने सामने ये सब होता हुआ देखकर काफी ज्यादा हैरान हो जाती है, लेकिन उसे ये सब देखकर मजा भी आ रहा था, इसीलिए वो उस लड़की की अतड़ियां उठाती है और वहां पे खुद को प्लेजर देने लगती है क्योंकि उसे अंदर के बॉडी पार्ट से कुछ ज्यादा ही लगाव था। टोनी उस बॉडी के छोटे छोटे टुकड़े कर देता है और उसे काली पन्नी में डाल देता है और उसके बाद वो दोनों वॉशरूम में जाते हैं नहाने के लिए। जब टोनी बाहर आता है तो देखता है कि उस लड़की ने उसके लिए कपड़े भी रखे हुए हैं और लूना उसे बताती है कि ये उसके पिता के कपड़े हैं जो कि उसके साथ यहाँ पे रहा करते थे। तभी लूना को उसकी सौतेली माँ का कॉल आता है तो वो उसे पिकअप कर लेती है और वो उसे बताती है कि वो पेपर्स पे साइन लेने के लिए उसके घर आ रही है। ये सुनकर लूना टोनी को बताती है कि उसकी एक सौतेली माँ है जो कि उसकी प्रॉपर्टी हथियाना चाहती है और वो चाहती है कि वो उसे जान से मार डाले।
सुन के टोनी उससे कहता है कि उनमें दोस्ती हो गई है तो उसके लिए वो ये कर सकता है और उसके बाद वो उसे किस करता है, जिससे हम जान पाते हैं कि वो दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। रात को उसकी माँ और उसका पति वहां पर पहुंच जाते हैं, जहां उसकी माँ लूना के पास आके उससे कहती है कि वो जल्दी से पेपर पे साइन कर दे। तभी टोनी पीछे से चाकू लेकर आता है और उसके पति को स्टैब करके जान से मार डालता है और लूना भी अपनी सौतेली माँ के सर पे बुरी तरह वार करती है, जिससे वो वहीं पे बेहोश हो जाती है। जब उसकी आंखें खुलती हैं तो वो अपने आप को बंधा हुआ पाती है और लूना उससे कहती है कि उसने सारी जिंदगी उसे बस सुनाया ही है, इसीलिए वो उसकी जीभ एक कैंची से काट देती है और उससे कहती है कि अब वो पूरी जिंदगी शांत रहेगी। वो लेडी उससे कहती है कि वो जो कर रही है वो बहुत गलत काम है। तो लूना उससे कहती है कि वो उसके पिता की प्रॉपर्टी है और वो किसी को भी इसे नहीं दे सकती। ये कह के वो उसे बुरी तरह पीटती है, जिससे उसकी माँ की मौत हो जाती है। उसके बाद जब वो बेसमेंट में जाती है तो वो टोनी से मिलती है, जहाँ टोनी ने उसके सौतेली माँ के पति के हथौड़ियों को बाहर निकाल रखा था और उससे उसने लूना के लिए एक आर्ट बना रखा था। ये देखकर लूना को बहुत ही खुशी होती है और उसके बाद वो दोनों इंटीमेट होते हैं। उसके बाद वो दोनों डिसाइड करते हैं कि उन्हें अब लाश को ठिकाने लगाना होगा, क्योंकि उनके पास एक नहीं बल्कि अब तीन लाशें थीं। टोनी उससे कहता है कि उन्हें यहाँ पे स्प्लिट होना पड़ेगा, वो बॉडीज को काट के ठिकाने लगाएगा और उसे उसकी माँ की कार को जंगल में जाके छुपाना होगा ताकि पुलिस को पता ना चल सके कि आखिर वो लोग कहाँ गायब हो गए। ये सुनकर लूना राजी हो जाती है और अपनी माँ की कार में बैठ के उसे जंगल की ओर ले जाती है और टोनी उन लाशों को पन्नी में बंद करके घर के आगे गड्ढा खोदने लगता है ताकि वो वहां पर उन लाशों को गाड़ सके। तभी वो डिलीवरी मैन दोबारा वहां से आ जाता है जो कि फॉलोअप लेने आया था और इस बार उसे उसका दरवाज़ा खुला हुआ मिलता है। ये देखकर वो अंदर जाता है और उसे वहां पर टोनी नजर आता है जो कि लाशों को गाड़ रहा था। उसे पन्नी में खून नजर आता है, जिससे वो समझ जाता है कि उसके अंदर लाशें हैं, इसीलिए वो वहां से तुरंत भागने की कोशिश करता है। लेकिन तभी लूना वहां पे पहुंच जाती है जो कि उसे सामने से घेर लेती है, जिससे वो बंदा उसके घर में चला जाता है वहां पे छुपने के लिए। लेकिन टोनी तभी वहां पे फावड़ा लेके पहुंच जाता है और उसके पीठ पे वार कर देता है, जिससे वो बंदा जख्मी हो जाता है। लेकिन वो फावड़ा छीन के टोनी के पेट में घुसा देता है, जिससे टोनी के खून निकलने लगता है और उसकी वहीं पे मौत हो जाती है। लूना जब ये देखती है तो वो बहुत ज्यादा रोती है क्योंकि उसे अभी उसका प्यार मिला था जो कि मर चुका था। लूना टोनी की लाश को अंदर लेकर जाती है और उसकी टैक्सीडर्मी करती है, जिससे वो उसकी लाश को एक आर्ट फॉर्म में बना देती है और इमेजिन करती है कि वो अभी जिंदा है और उसके साथ वो ढेर सारी फोटोज लेती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी इटालियन फिल्म नाती मॉर्टिस की कहानी। आपको इसी कहानी कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों लूना एक अकेली लड़की थी जिसके पिता की मौत हो गई थी और उसके बाद वो पूरी तरह अकेली हो गई थी, इसीलिए उसे कोई ना कोई साथी चाहिए था। उसे जब टोनी मिला तो उसे उससे प्यार हो गया और वो उसकी कदर करती थी क्योंकि उसकी नज़र में वो एक आर्टिस्ट था, इसीलिए उसने उसकी टैक्सीडर्मी करी और उसका एक पुतला बना दिया। दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी आप हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए। और दोस्तों रिसेंटली हमारे चैनल पे बहुत ज़्यादा कम व्यूज़ आ रहे हैं, तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करिएगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।